Hello everyone, welcome to the channel. आज हमारा आज का टॉपिक है बीसवीं पशुधन गणना, जो कि प्रत्येक पाँच वर्ष के दौरान की जाती है। मतलब प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल में पशुधन गणना की जाती है। ठीक है, उन्नीसवीं पशुधन जो गणना है वो की गई थी 2012 में। ठीक है, अभी जो की गई है बीसवीं, ये 2017-18 में की गई है। और जो इसकी शुरुआत है पशुधन गणना, जो गणना की शुरुआत की गई है वो कब की गई है, ये 1919 और से 1920 के अंतराल में हमने शुरुआत की थी कि इसके बाद हम प्रत्येक वर्ष, मतलब पहली जनगणना जो है वो 1919 और 1920 में की गई थी। ठीक है, इसके बाद हर प्रत्येक पाँच वर्ष में जो है पशुधन गणना की जाती है। कुल पशुधन, अब अगर इस हम बात करें बीसवीं पशुधन गणना की, तो कुल पशुधन आबादी में पाँच सौ पैंतीस दशमलव सात आठ मिलियन हमारा जो है पशुओं की संख्या देखी गई है। कुल आबादी जो है वो पाँच सौ पैंतीस दशमलव सात आठ मिलियन देखी पाई गई है। ठीक है, 2012 की तुलना में कुल पशुओं की संख्या में 4.6% की वृद्धि हुई है और सर्वाधिक वृद्धि जो है वो वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में देखी गई है, जो कि सर्वाधिक मतलब कुल पशु पशुओं की संख्या में 23% की वृद्धि जो है वो वेस्ट बंगाल में हुई है। इसके बाद में सेकंड नंबर पर जो है वो तेलंगाना है, जिसमें 22% की वृद्धि देखी गई है। ये सब डाटा जो है 2012 का की तुलनात्मक है। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं कुल मवेशियों की संख्या में जीरो दशमलव आठ परसेंट की वृद्धि हुई है। मवेशी क्या होते हैं? मवेशी होते हैं पालतू पशु होते हैं जिनसे दूध, मांस या रेशे के लिए जिनको पाला जाता है, तो वो मवेशी कहलाते हैं। ठीक है, आबादी में सर्वाधिक कमी जो देखी गई है वो उत्तर प्रदेश में दी गई है, यानी कि उत्तर प्रदेश में पशुओं की संख्या जो 2012 में थी, 2017-18 में जो देखी गई है उसमें कमी देखी गई है, इनकी संख्या में कमी हुई है। ठीक है, यहाँ पर कोई वृद्धि नहीं हुई, यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है। वेस्ट बंगाल में मवेशियों की आबादी जो है वो 15% बढ़ी है, जो सर्वाधिक है। मतलब मवेशियों की अगर मवेशियाँ जो दूध देने वाले हैं, ठीक है, गाय भैंस जो हैं उनमें 15% की वृद्धि हुई है। और कुल विदेशी मवेशियों की जो आबादी है वो 27% की वृद्धि देखी गई है। विदेशी में वृद्धि हुई है, जो क्रॉसब्रीड मवेशी होते हैं उनकी जो आबादी है वो 27% बढ़ी है। योग जो कि क्रॉसब्रीड मवेशी जो होते हैं इसमें 2017-18 में जो दुग्ध उत्पादन में जो इनका योगदान था वो 28% योगदान रहा है। कुल देशी मवेशियों की आबादी जो है 6% गिरी है, यानी कि अगर बात करें देसी मवेशियों की बात, जो देशी देसी गाय है, भैंस है, ठीक है, अगर उनकी बात करें वो 6% घटी है, उनमें 6% की गिरावट आई है, वो बढ़ी नहीं है, ठीक है, वो कम हुई है। अब अगर हमारी देसी मवेशियों की गिरावट हो रही है, हमारे देश की जो भैंस है और जो गाय हैं, ठीक है, उनमें अगर कमी आ रही है, ठीक है, तो इसके लिए कुछ सरकार कुछ मिशन तो चलाएगी। तो इसके लिए भारत सरकार ने राष्ट्रीय gokul mission, ठीक है, राष्ट्रीय gokul mission की शुरुआत की है, जिससे देसी नस्लों के संरक्षण को बढ़ावा मिलेगा। ठीक है, बढ़ावा देने के लिए क्या किया गया है, राष्ट्रीय gokul mission की शुरुआत की गई है। अब बात करते हैं बैकयार्ड पोल्ट्री में बैकयार्ड पोल्ट्री में लगभग छियालीस परसेंट की वृद्धि हुई है। बैकयार्ड पोल्ट्री क्या है? पोल्ट्री क्या है? तो बैकयार्ड है ये मुर्गी पालन, पोल्ट्री होता है मुर्गी पालन, ठीक है। अगर मान लो किसी कोई बहुत जिनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होती है और उसके घर घर होता है, घर के पीछे जो यदि कोई स्थान बचा हुआ है छोटे स्तर पर, वहाँ पर हम क्या करेंगे, पशुपालन करेंगे। बैकयार्ड यानी कि पीछे, घर के पीछे अगर कोई स्थान बचा हुआ है या फिर बैकयार्ड इसलिए इसको नाम दिया गया है, तो उसके पीछे थोड़ी सी छोटी सी पोल्ट्री खोल देना, ठीक है। ये पोल्ट्री है, P O U L T R Y, ठीक है, जिसमें पशुपालन किया जाता है। तो इसमें कितने परसेंट की वृद्धि हुई है? छियालीस परसेंट की वृद्धि हुई है। पहली बार फील्ड से, और इसमें जो ये बीसवीं पशुधन गणना जो है, इसमें पहली बार फील्ड से ऑनलाइन प्रसारण के माध्यम से घरेलू स्तर के डाटा का उपयोग किया गया है, ठीक है। ये भी बात इसमें याद रखनी है। अब बात करते हैं सेंसस की, कुछ संख्याओं की बात करते हैं कि 2012 की तुलना में और दो हज़ार उन्नीस में कितनी संख्या पाई गई है। अगर यदि बात करें गाय की तो एक सौ नब्बे दशमलव नौ जीरो मिलियन, ठीक है, ये 2012 में पाई गई थी कुल भारत में, ठीक है, गाय की संख्या। अभी जो 2019 में 17-18 की जो जनगणना हुई है तो सत्रह अठारह के दौरान इसको किया गया है, ठीक है, और 2019 में पाया गया है कि एक सौ बानवे दशमलव चार नौ मिलियन गाय की कुल संख्या है। भैंस की एक दशमलव आठ दशमलव एक, सॉरी, एक सौ आठ दशमलव सात जीरो मिलियन और पाई 2019 में कितनी पाई गई है, एक सौ नौ दशमलव आठ पाँच। बात करते हैं भेड़, भेड़ पैंसठ दशमलव जीरो सात मिलियन और 2019 में चौहत्तर दशमलव दो छः मिलियन पाए गए हैं। बकरी की बात करिए, सॉरी बकरी है तो एक सौ पैंतीस दशमलव एक सात मिलियन और एक सौ अड़तालीस दशमलव आठ मिलियन जो है ए, बकरी की संख्या पाई गई है 2019 में। अब बात करते हैं राष्ट्रीय पशुधन मिशन की शुरुआत की गई थी 2014-15 में, ठीक है। राष्ट्रीय पशुधन मिशन की शुरुआत की गई है, ये बारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान जो है राष्ट्रीय पशुधन मिशन की शुरुआत की गई थी। इस पर जो ये पशुधन मिशन है इसकी शुरुआत इसलिए की गई थी जिससे कि पशु पशुधन के क्षेत्र में कोई हम एक तरीके से दीर्घकालिक विकास कर सकें, ठीक है, सतत विकास कर सकें, दीर्घकालिक विकास कर सकें, इसलिए गोकुल ग्राम की स्थापना की गई थी, ठीक है। तो दो हज़ार पंद्रह चौदह पंद्रह में राष्ट्रीय पशुधन मिशन की स्थापना की गई। केंद्रीय खाद्य तकनीकी अनुसंधान जो है वो मैसूर में स्थित है, ठीक है, और इसमें ग्रीन मिल का विकास किया जाता है जिसका रंग ना सफ़ेद कलर का होता है, ठीक है। जो केंद्रीय खाद्य तकनीक अनुसंधान है, ये टेक्नोलॉजिकल रिसर्च सेंटर है, ये रिसर्च है, ठीक है, रिसर्च सेंटर है जो मैसूर में। देश का पहला रोबोटिक डेयरी प्लांट जो है वो विरार क्षेत्र में महाराष्ट्र में खोला गया था। ये पूरी तरीके से रोबोटिक है, यहाँ पर बिल्कुल जैसे दूध है वो भी रोबोटिक तरीके से मशीनों के द्वारा एक तरीके से इसमें मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है और उनके द्वारा ही दूध निकाला जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं next stock farming. Stock farming क्या होती है, जो पर, पशुओं का प्रजनन है, ठीक है, उसको संज्ञा दी गई है स्टॉक फार्मिंग की। अगर क्वेश्चन आता है कि स्टॉक फार्मिंग क्या होती है, किससे संबंधित है, तो ये पशुओं के प्रजनन को जो है संज्ञा दी गई है स्टॉक फार्मिंग की दी गई है। देश का पहला मिलिट्री डेयरी फार्म जो है एटीन एट्टी नाइन में इलाहाबाद, जिसका इलाहाबाद में खोला गया था, और ये अंग्रेजों के द्वारा खोला गया था, ठीक है। ये ये सब क्वेश्चन होते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं। अब बात करते हैं कुछ पशु प्रजनन केंद्र की, ठीक है। स्टॉक फार्मिंग से जो है कुछ के सेंटर होते हैं, ठीक है, उन सेंटर्स की हम बात करते हैं। कहाँ मुख्य प्रमुख केंद्रीय पशु प्रजनन केंद्र है वो कहाँ है, ठीक है। सूरतगढ़ में है राजस्थान, चिपलीमा उड़ीसा में है, सुनवेड़ा उड़ीसा में, धमरोड गुजरात में है, ठीक है, और घैसर घट्टा जो है कर्नाटक में है, अलमाड़ी जो है तमिलनाडु में, और अंदेश नगर जो है वो उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। तो अंदेश नगर बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये लेखपाल वाला जो एग्जाम है वो यूपी से रिलेट करता है, तो इसलिए अंदेश नगर जो है वो बहुत याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं गाय पालन की, ठीक है। अब गाय पालन में क्या है कि विश्व की कुल जो कुल पशु संख्या है, ठीक है, उसका 25% जो है वो भारत में है गाय, ठीक है। कुल गाय की जो संख्या है पूरे विश्व में उसका 25% तो क्या है भारत में पाया जाता है। और प्रति व्यक्ति जो दूध की उपलब्धता है भारत में वो कितनी, एक सौ चौवन ग्राम है, ठीक है। मतलब प्रत्येक व्यक्ति को जो है एक सौ चौवन ग्राम दूध प्राप्त होता है। लेकिन होने कितने चाहिए, स्टैंडर्ड वैल्यू कितनी होनी चाहिए, तो मानक उपलब्धता जो है वो 280 ग्राम होनी चाहिए, ठीक है। जो स्टैंडर्ड वैल्यू है वो 280 ग्राम होनी चाहिए। भारत जो है दुग्ध उत्पादन में प्रथम स्थान पर है, ठीक है, ये पहले स्थान पर है भारत, ठीक है। और इसके बाद जो दुग्ध उत्पादन की बात करें तो सेकंड नंबर पे संयुक्त राज्य अमेरिका है, यूएसए जो है सेकंड स्थान पर आता है। दुग्ध उत्पादन के क्षेत्र में वृद्धि करने के लिए, ठीक है, विकास करने के लिए श्वेत क्रांति लाई गई थी उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में, ऑपरेशन फ्लड भी चलाया गया था उन्नीस सौ सत्तर में, ठीक है। और इसके जो जनक माने जाते हैं ऑपरेशन फ्लड के वो वर्गीस कुरियन माने जाते हैं, ठीक है, उनको इसका जनक बोला जाता है। तो गाय की प्रमुख नस्लें की बात कर रहे हैं तो साहिवाल, लाल सिंधी जो गाय हैं वो पंजाब में पाई जाती हैं, द्विकादी जो है वो हरियाणा में पाई जाती है, एक्स थापरकर कोकरेज गुजरात और गुजरात के कच्छ में और महाराष्ट्र में जो है एक्स थापरकर कोकरेज जो है गाय की नस्ल पाई जाती है। और उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश में जो पाई जाती है वो जर्सी सबसे ज़्यादा पाई जाती है, खेरी खैरीगढ़, अमृतमही, गंगातीरी जो है पाई जाती है। तो सबसे ज़्यादा कौन पाई जा रही है, जर्सी नस्ल सबसे ज़्यादा पाई जाती है, उसके बाद खैरीगढ़ पाई जाती है, उसके बाद जो संख्या में है वो अमृतमयी और उससे जो कम है वो गंगातीरी है। तो ठीक है, अब बात करते हैं कुछ विदेशी नस्ल भी होती है, इसमें लिखा नहीं है तो गन से याद रखना है, ये गन सी ये विदेशी नस्ल है, ठीक है। गाय की जो विदेशी नस्ल है वो गंसी है, इसकी जो ये कहाँ की है, विदेशी नस्ल है तो कहीं से लाई गई होगी, तो ये फ्रांस से लाई गई है, गंसी द्वीप, फ्रांस के गंसी द्वीप से फ्रांस से ये लाई गई है, ठीक है। ये जो चालीस से पचास लीटर के आसपास दूध देती है, ठीक है, मूल रूप से ये गंसी द्वीप की है, ठीक है।